आपके पती आपसे मिलने आए आपसे मिलने पर इस संपादक के आत्मा अंदर तक से हरोड़ी तो नहीं कि न्याय के नाम पर एक निर्दोष अबला को फासी का दंड़्या दंड़्या आपसे सुनाकर हम एक और जगन अपराद करने जा रहे हैं इस संपादक ने घर के अंदर एक विवाहता के अत्या के अपराद और उसके बाद कि संपूर नयाएक प्रक्रिया को गहराई से समझने की चेश्टा के लिए खुष प्रजब्या आपसे बाद के बाद प्रवाद के अबला के लिए कर दो आप अपना काम करिये मैं तो बस यू ही आगे थी अरे नहीं बताओ नहीं तो दो दिन से आपको देखा भी नहीं तो सोचा था चाय के बहाने ही आफ करना चारू काम बहुत अधी के और समय कम अगली सप्ता य पेपर का पहला आग नहीं कल ले वाला है विड़ा पूरा जीवन दाओ पर लगा है और इतनी सारी चीज़े बहुत सोची सोची हैं पर बहुत सारा समय ले लेती हैं पर तुम जिंता बात करो एक बार सब कुछ कुछते हैं हो गया ना तु इतना समय नहीं लगेगे लुए बहुत पड़ी पड़ी क्या करूं कुछ करने को है भी नहीं पल गिनती हूं वो कटे नहीं तो कुछ और गिनना शुरू कर देती हूं आपको पता है हमारे घर में कितनी सीडिया हैं एक सो पंद्रा पच्चीस अंदर के जीने की जारू मैं समझता हूं लेकनी से ले तो तुम्हारे भाई और भावी को बुलाया है मन्ना भावी से मैं क्या बात करूँ उन्हें तो ना ही संगीत में रूची है ना साहित्यम में सचने धचने और ताश खेलने के अलावा वो कोई बात ही नहीं कर सकती क्या हुआ कुछ नहीं क्या देख रहे हो ऐसे ही ऐसे ही क्या अरे आको ठाना मनाते हुए देखकर अभी भूत हुँ अच्छा लग रहा है चल पागल कुछ भी अपनी पत्नी को बोलना यह सब चल यहां से चलो नहीं तो अभी भूत बना दोंगी इसमें क्या अपराध है मैं तो तलिवी मचलियों को देखकर अभी भूत हूँ कि कभ यह बहार आएंगे कभ हम खाएंगे बाभी, दादा वाएंगे? अफिस में और काम मौसम केसा है? ठीक है, काम कर रहे है तो मैं मिलकर आओंगे यह सुनों वो दरखास दाजी काले गाट ओफिस मोट जना चाहिए ठीक है दादा? अरे अमोल आजाओ मेरे शब्दियंत्र भाई एक बात बताओ यह हमें सब बसते क्यों रहते हो? क्या चाहते हो? सब कर रहां तुम अपर लेना चाहते हो? सुरी मजाग कर रहा हूँ तुम्हा गाना मजाना कैसा चल रहा है? गाना में जाना नी रादा संगीत बोलो आप मेरे किसी बात को गंभीता से क्यों नही लेते हैं बहा मतलब वही भावी, संगीत, सम्राट, श्रीमान, अमूल आपका संगीत कैसा चल रहा है? अच्छा चल रहा है अच्छा और वकालत की पढ़ाई कैसी चल रही है? वो भी अच्छी चल रही है कर रहे रहे वाजकल एक मकान किराय पे लिया है दादा पर इस आंगला देश में कला कलाकार और संगीत का ना तो कोई महत्व है और ना कोई सम्मान हो सकता है इस बार फिर शोर मचाने के जुर्म में मकान मालिक घर से बाहर गर्द है तर कोई और ठाटिकाना ढूनेंगे तुम खड़े क्यों है? बैठो आओ क्या हालत हो यह दादा कलाकार की एक का दूसरा चांटिकाना क्यों मारे पास आगे फिर से रो नहीं नहीं दादा आप फिर से मत शुरू हो जाएं आप तो जानते है मैं रोज सुबा उठकर र्यास करूँगा आप परिशान होंगे और आप भी मुझे उठागर भाहर कर देंगे एक काम करूँ यहां के फिर से रो ठीक है? और वैसे भी मुझे तुमसे एक काम है The Sentinel के संपादक भूपदी जी को एक काने बजाने वाले से काम है मोल में मजाग नहीं कर रहा है तुम्हारी आपी को फिर से संगीत सीखना है और इसके लिए उन्होने मुझे एक गुरुष मुझे को कहा है तुम सिखा दो तुम्हा रह भी जाना और जितनी मर्ज उतनी रियाज करना जब चाहो अन हो जाओ EPIC ON चलाओ तौनलोड थे EPIC ON APP EPIC ON छुम्हा जाओ EPIC ON EPIC ON EPIC ON